हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है CUCET 2021 जो होने वाला है, इसमें एक कंफ्यूजन बना हुआ है 12th मार्क्स Weightage की। तो इस पे एक रिपोर्ट आई है टाइम्स ऑफ इंडिया की, जैसा कि आप देख सकते हैं। हालांकि इस हेडिंग में ये लिखा है delayed academic cycle to continue with postponement of class twelfth boards. आप सभी लोगों को पता है कि सीबीएसई के जो 12th के बोर्ड एग्ज़ाम थे वो एक्सटेंड हो गए हैं कोविड की वजह से। तो हमें क्या जानना है, इस रिपोर्ट में एक अच्छी चीज़ है आप सभी के लिए जो CUCET के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और या जिन्हें देगा। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये किसने कहा है, ये डीयू के एक सीनियर स्पोक्स पर्सन ने कहा है कि अगर, जैसा कि आप सभी लोगों को मैं पहले पिछले वीडियोस में बताया था कि डीयू जो है वो पूरी तरीके से CUCET marks पे एडमिशन नहीं लेगा। उसने प्लान बनाया था DU will give 50% weightage of CUCET and another 50% weightage of class twelfth board. उसने 50-50 का एक रेशियो बनाया था, लेकिन इफ, इस बार जो इस न्यूज़ में जो लिखा है, जैसा कि आप ये देख सकते हैं हाईलाइटेड है, if certain state fail to conduct the class twelfth board owing to the rise in COVID cases, DU will give 100% weightage to the CUCET score. इसका सीधा सा मतलब है कि अगर प्रमोट होते हैं स्टूडेंट, कौन से 12th बोर्ड है जो इन, जिनका इस बार अगर वो प्रमोट होते हैं या किसी भी, अ, इंडिया के किसी भी स्टेट के अंदर अगर प्रमोट होते हैं तो इसका इम्पैक्ट नेशनल लेवल पे पड़ेगा। और डीयू जैसी संस्था, हालांकि डीयू काफ़ी इस पे फोर्स कर रहा था बोर्ड के मार्क्स पे, तो डीयू भी 100% Weightage को लेगा। और आप सब, आप सब कमेंट करके बताएंगे कि आपको क्या लगता है कि बोर्ड के एग्ज़ाम होंगे कि नहीं होंगे। हमें जहाँ तक लगता है कोविड की सिचुएशन इतने जल्दी नॉर्मल नहीं होने वाली है। 90% चांस है कि डीयू को भी 100% Weightage पे ही लेना पड़ेगा। तो इस रिपोर्ट में इतनी ही चीज़ें थी। अगर आपको इसका PDF चाहिए और अगर आप इसको पूरा पढ़ना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से आपको ये, अ, इसकी PDF मिल जाएगी इस रिपोर्ट की। और इससे रिगार्डिंग जो भी आपको अपडेट, अपकमिंग अपडेट आएंगी जिसकी ज़रूरत आपको होगी, वो सारी Updates इस चैनल पे मिलेंगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट Updates के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।